नमस्कार दोस्तों, bank Nifty ने आज साढ़े आठ सौ पॉइंट का अपसाइड रैली दिया है और Nifty ने 250 पॉइंट्स का। नाउ यार व्हाट टू डू नेक्स्ट, क्या मार्केट ने ट्रेंड रिवर्स कर दिया है? क्या Nifty Bank Nifty यहां से अब ऊपर जाएगा या ये जस्ट एक ट्रैप है? ये सब मैं आपको बताने वाला हूं आज की वीडियो में। दोस्तों मैंने आज चौंतीस पांच सौ का bank Nifty का कॉल ऑप्शन दिया था, कल कौन सा कॉल ऑप्शन लेके चलना है ये बताने वाला हूं आज की इस वीडियो में। इसी के साथ मैंने दो स्टॉक भी एक्सप्लेन किया जो कि कल आपको बढ़िया मोमेंटम दिखा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा वीडियो देखने से पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए हम जानते हैं bank Nifty की स्ट्रैटेजी। सो दोस्तों एज वी हैव डिस्कस्ड, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि bank Nifty मेरे को लग रहा है भाई बॉटम बना रहा है। मैंने मन-, मैंने आपको कल वाली वीडियो में बताया था, देखिए ये बॉटम है, ये बॉटम है और ये बॉटम है। I am very much confidence कि अब यहां से bank Nifty ऊपर जाना चाहिए। नाउ आज अगर आपको ध्यान होगा, मैंने कॉल ऑप्शन दिया था bank Nifty का, जो बहुत ही जबरदस्त हमको रिटर्न देखने को मिला हमारे TELEGRAM CHANNEL में, ठीक है, वो bank Nifty का कॉल ऑप्शन था। अच्छा अब देखो जी, अब bank Nifty का मेजर ट्रेंड अभी के लिए हो चुका है डाउन। अगर bank Nifty पैंतीस हजार के जितना ऊपर रहता है, थर्टी फाइव थाउजेंड के जितना ऊपर रहता है, बाय अप करके चलना है। क्योंकि देखो ये ब्रेकआउट था, मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों, ये आपका देख सकते हैं आप, ये रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर चुका है। That mean जब, जब तक इसके ऊपर रहता है तब तक बाय करके चलना है, करेक्ट। टारगेट हो जाएगा हमारा, अ, पैंतीस, थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। सेकेंड टारगेट होगा थर्टी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड का, ठीक है। ये कल आराम से, कल या तो परसों अपना आराम से आ सकता है, ठीक है। यानी जब तक अगर मान लो डिप भी देखने को मिलता है तो आराम से आपको बाय करके चलना है। अब यहाँ पे अगर डिप देखने को मिलेगा तो यहाँ पे बुलिश हैमर कैंडल बनते हुए दिखेगा ना, तो जैसे बुलिश हैमर का हाई टूटेगा बाय करके चलना। I hope मेरी बात को समझ चुके हैं आप। अब सुनिए, ये तो हो गया डिप का भाई। अब अगर क्या होता है थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल टूटता है, क्योंकि देखो आज तो ये टूटा यहां तक आ गया, अब यहां पे एक रेजिस्टेंस है, देखो इधर एक, एक इधर, एक इधर और एक इधर, तो थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर अगर निकलता है ना दोस्तों, ठीक है, तो आपको एक और फ्रेश रैली हमको देखने को मिलेगी। टारगेट हो जाएगा यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी का, सेकंड टारगेट होगा thirty five thousand six hundred fifty and third target पैंतीस हजार सात सौ का। ये रणनीति है। अगर चार सौ का लेवल टूटता है तो मैं पैंतीस हजार तीन सौ का कॉल ऑप्शन बाय करके चलने वाला हूं। देखो थोड़ा सा आप अभी कॉल ऑप्शन में थोड़ा क्वांटिटी कम रखिए क्योंकि ऑलरेडी प्राइस बहुत एक्सपेंसिव है, प्रीमियम बहुत ज्यादा महंगे हैं अभी। तो होप you have understood.
My strategy of bank Nifty for tomorrow, ठीक है। और मैंने आपको पता है, मैंने आपको मॉर्निंग में कॉल ऑप्शन क्यों दी थी, आ, मैं बता रहा हूँ चौंतीस पाँच सौ का पता मैंने कॉल ऑप्शन क्यों दिया था, मैं आपको दिखा देता हूँ भाई। देखो मैं हर लॉजिक आपको दिखाऊंगा यहाँ पे। देखो ये मार्केट नीचे आया था, ये बुलिश हैमर बनाया था और यहाँ मैंने हाई टूटने के ऊपर मैंने बाय दिया था, जबरदस्त हमको रिटर्न देखने को मिला। मेरे को कमेंट सेक्शन में दोस्तों लिख के बताइए कि आप लोगों ने आज प्रॉफिट बुक किया या क्या किया, ठीक है।
हाय गाइस, दोस्तों क्या आप sharemarket में कंसिस्टेंट प्रॉफिट कमाना चाहते हैं? क्या आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं? अगर हाँ, सो गाइस मैं आप सभी के लिए इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच जो कि स्टार्ट होने जा रहा है 15th ऑफ मार्च से। दोस्तों इस ट्रेनिंग बैच में हम आपको intraday, short term, positional swing, long term futures and option सिखाने वाले हैं। माय डियर फ्रेंड्स, जैसे आप किताब पढ़ के कभी तैरना नहीं सीख सकते, वैसे ही यूट्यूब पे वीडियोस देख के और ढेर सारी किताबें पढ़ के आप कभी स्टॉक मार्केट में trading नहीं सीख सकते। इसके लिए आपको चाहिए एक परफेक्ट मेंटर जो आपको गाइड कर सके। सो दोस्तों हम स्वागत करना चाहते हैं आप सभी का हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच में। सो माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप इस लाइफ चेंजिंग क्लास में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप लोग इस नंबर पर हमको कॉल या व्हाट्सएप करके इंक्वायरी कर सकते हैं क्लास के रिगार्डिंग और अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। Thank you very much.
दोस्तों 15 मार्च वाला ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच के लिए महज वन डे लेफ्ट है, क्लास कल से स्टार्ट होने जा रही है, ठीक है। सो अगर आप भी प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हो ज्वाइन कर सकते हो। Thank you. चलिए हम जानते हैं Nifty का व्यू। देखो भाई Nifty भी बाय है। Nifty ने क्या किया, लेट मी शो यू। देखो भाई ये, ये क्या था, ये kind of V shape recovery हमें देखने को मिली है और इसने ब्रेकआउट दे दिया है। Now Nifty buy on dip करके चलना है, ठीक है। अगर डिप मिलता है सोलह हजार, sixteen thousand seven hundred seventy के आसपास तो बीओडी करके चलना है, बाय ऑन डिप, टारगेट हो जाएगा 16,880 का, ठीक। अब अगर ये तो डिप की बात हो गई, बाकी अब देखो भाई क्या आपको रेंज बनते हुए दिख रखा है यहाँ पे? ऑफ कोर्स मेरे को तो दिख रहा है, ये देखो रेंज बन रहा है ना। अब अगर ये रेंज का हायर एंड टूटता है दैट मींस कल सोलह हजार आठ सौ नब्बे, सोलह हजार आठ सौ नब्बे का हाई टूटता है, बाय करके चलना है 16,950, सेकेंड टारगेट होगा 17,000। सो दोस्तों ये रणनीति हमारा Nifty 50 का क्लियर कट मैंने आपको रणनीति दे दिया है। और देखो मैं आपको बता दूं, मैं आपको bank Nifty और Nifty का बिल्कुल to the point deeply analysis देने का प्रयास करता हूं, ठीक है। और मैं बिलीव करता हूं देखो न्यूट्रल होने का। कल मैं न्यूट्रल था, अब ब्रेकआउट हो चुका है, वो, वो जो रेंज बन रहा था ना कल, ऐसे जो रेंज बन रहा था वो ब्रेकआउट हो चुका। अब मैं बोल रहा हूं कि बाय, बाय ऑन डिप करके चलना है, मैं दो नहीं बोल रहा, अब मैं बोल रहा हूं bye on, buy on dip करके चलना है। चलिए दोस्तों हम जानते हैं अब पहला स्टॉक, पहला स्टॉक है हमारा वीटीएल, बाय करके चलना है। देखो भाई वीटीएल ने क्या हुआ है, रेंज पैटर्न का ब्रेकआउट दे दिया along with bullish hammer. Now you know what to do next. High टूटता है दैट मींस, uh, 2795, बाय अबव 2795, uh, हमारा टारगेट हो जाएगा 28, थर्टी का, सेकेंड टारगेट हमारा हो जाएगा ट्वेंटी एट फिफ्टी का। ये होगा दो टारगेट। यहाँ पे आप फिफ्टीन पॉइंट्स का ऐसे लगा लीजिएगा, ठीक है दोस्तों, ये है। बाकी चलिए जानते हैं लास्ट स्टॉक। दोस्तों लास्ट स्टॉक जाने उससे पहले यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा हमारा TELEGRAM CHANNEL। जो लोग Nifty Bank Nifty के फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेड लेना चाहते हैं, आप लोग हमारे TELEGRAM CHANNEL में ज्वाइन हो सकते हैं। आपको पता है मैंने चौंतीस पाँच सौ का कॉल ऑप्शन दिया था, देखा आप लोगों ने आठ सौ के ऊपर, पता आप आ, पता आज कितना गया? ऑलमोस्ट दोस्तों हज़ार के आसपास गया है। मैं मैं प्राउड से बोलता हूं कि दोस्तों हम पीटीएस Prabhat Trading Service लोगों के चेहरों पे खुशी लाती है, क्योंकि हम आपको free of cost Nifty Bank Nifty के ट्रेड देते हैं। और जब मैं आप लोगों को कमेंट पढ़ता हूं मेरे को दिल से बहुत बढ़िया लगता है कि भाई मैं आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट कुछ कर पा रहा हूं। दोस्तों ये सब ट्रेड आपको कोई पेड में भी नहीं देगा, मैं आपको बता दूं, ठीक है। बाकी आज हमने आपको आ, क्या दिया, बीएसई दिया। बीएसई देखा आप लोगों ने, फिर से हाई लगाया यार। यही खासियत है हमारे TELEGRAM CHANNEL की। और हमने आपको दोस्तों मॉर्निंग में परसिस्टेंट सिस्टम दिया था दोस्तों, ठीक है। सारे ट्रेड अच्छे रहे, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है दोस्तों, ठीक है। लास्ट स्टॉक है दोस्तों दीपक नाइट्राइट, बाय करके चलना है। हुआ क्या है ना, हुआ यह है कि इसने देखो प्रीवियस जो रिपोर्ट होता है वो करंट रेजिस्टेंस बन जाता है। करंट रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट ब्रेकआउट हो चुका है along with the bullish hammer as well, ठीक है। सो दस मिनट के चार्ट पे आ जाओ। अब देखो ये आपको रेंज बनते हुए दिख रहा है ये वाला, अब रेंज के ऊपर बाय करके चलना है। ऑलरेडी देखो ब्रेकआउट तो हो ही चुका है, तो बाईस बीस, ठीक है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी के ऊपर बाय अबव करके चलना है। एसएल हो जाएगा ट्वेंटी टू टेन का, टारगेट वन हो जाएगा हमारा ट्वेंटी टू फोर्टी फाइव का, टारगेट सेकंड हो जाएगा ट्वेंटी टू सिक्सटी का। ये होगा हमारा दो टारगेट, ठीक है। बाकी ये है हमारा पूरा आज का एनालिसिस। और दोस्तों अब हम कमिंग सेशंस में क्यू एन ए स्टार्ट करने वाले हैं। दोस्तों मैं क्या करने वाला हूं कि आप लोगों के बेस्ट से बेस्ट कमेंट को पिक करने वाला हूं और उन सबका उत्तर देने वाला हूं हमारे क्यू एन ए वीडियो में। तो पूरा सीरीज होगा, तो मैं चाहूंगा आप लोग जो भी आपके प्रश्न हैं हमारे कमेंट में पूछिए, क्योंकि आपके प्रश्नों का रिप्लाई किया जाएगा हमारे क्यू एन ए वाली वीडियो में, ठीक है दोस्तों। बाकी आप लोग सीखते रहिए, समझते रहिए। देखिए मैं चाहता हूं कि आप लोग खुद खुद से काम करें, ठीक है, मुझसे सीखें या किसी और से सीखें, आपको जहां मन करता है आप वहां से सीखें, बट आप लोग tips के पीछे मत फॉलो करिए, भागिए, आप लोग अपने अप, अपने को ग्रो करिए हर एक दिन, ठीक है। बाकी मैं प्रयास कर रहा हूं हर दिन नए नए फ्री वीडियोस लाने का, ठीक है, ताकि आप लोग सीख सकें। बाकी तो देखो हमारा आ, हमारा दोस्तों ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच है ही जो पंद्रह को स्टार्ट होने जा रहा है, अगर आप लोग को वो ज्वाइन करना है तो भी ज्वाइन कर सकते हो। चलो thank you आज के लिए, नमस्कार, जय हिंद। मैं आपको कल मिलूंगा मॉर्निंग में हमारे TELEGRAM CHANNEL में, ठीक है, बाय बाय।